मैं megha chawla आपका Make Career Academy में स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि SSC MTS की जो है आंसर की आ चुकी है, तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ बच्चे पूछ रहे थे कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी रहेगी। तो आइए जानते हैं डिटेल से कि कितनी एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है। ठीक है, ये एक नॉर्मल अंदाज़ा है कि इतनी ही रहेगी, ये प्लस फाइव माइनस फाइव जा सकती है क्योंकि एसएससी में नॉर्मलाइजेशन होता है और आपको पता है कि इसमें नॉर्मलाइजेशन जो होता है वो पूरा का पूरा गेम चेंजर होता है। ठीक है, तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं, इससे पाँच मार्क्स ऊपर या पाँच मार्क्स नीचे, तो आप क्या है, आप तैयारी इस मतलब आप जो है कंपटीशन में हैं। ठीक है, आपका नंबर जो है आ सकता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारे SSC MTS में जो वैकेंसी थी वो कितनी थी, लगभग बारह हज़ार पाँच सौ तेईस के लगभग वैकेंसी थी और जो फॉर्म भरे गए थे वो अप्रॉक्सीमेट 55 लाख जो थे वो फॉर्म भरे गए थे। ठीक है, इस बार का पैटर्न आप लोग जानते ही हैं कि जो रीजनिंग और मैथ्स था वो क्वालिफाइंग नेचर का था, जिसमें आपको ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस थे। ठीक है, सॉरी ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चंस थे जो फोर्टी मार्क्स के थे। ठीक है, तो इसमें आपको मिनिमम यूआर के लिए ट्वेल्व करना था, ओबीसी के लिए दस और एससी एसटी के लिए एट। ये हमारा मिनिमम क्राइटेरिया था। लेकिन जो मेरिट बेस थी, मेरिट जो बनेगी वो जीएस और इंग्लिश के बेस पर बनेगी, जिसमें हमारे जो क्वेश्चंस थे वो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस थे और जो पर क्वेश्चन था वो थ्री मार्क्स का था, यानी सेवेंटी फाइव और प्लस सेवेंटी फाइव टोटल मार्क्स हो गए हमारे वन फिफ्टी। ठीक है, जो एग्ज़ाम चला था वो मई से लेकर के जून तक चला था। ठीक है, बीस इक्कीस जून तक चला था। मई में जो एग्ज़ाम आ रहे थे जीएस के, वो लेवल थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि जून के कंपैरिजन में इजी था, लेकिन जून में ये लेवल बढ़ गया था। ठीक है, तो उसका आपको नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा मिल सकता है। तो अगर हम बात करें जीएस और इंग्लिश की, तो अगर एवरेज देखा जाए तो एवरेज निकल के जीएस का 14 टू 15 क्वेश्चंस ही आया है। ठीक है, जो बहुत अच्छे बच्चे हैं उनका 14 टू 15 क्वेश्चन ही आया है। यही ऐसे इंग्लिश का देखे जाए तो इंग्लिश का भी 17 टू 18 क्वेश्चंस निकल कर आया है कि जो बच्चों का नेगेटिव हटाकर इतने मार्क्स बन रहे हैं। ठीक है, तो उसके हिसाब से अगर हम देखे जाएं तो हमारी जो यूआर की मेरिट जाएगी, यानी जनरल कैटेगरी की जो मेरिट जाएगी वो नब्बे से एक सौ दस मार्क्स के बीच में जानी चाहिए। ठीक है, इसमें नॉर्मलाइजेशन ऐड नहीं है। नॉर्मलाइजेशन ऐड होने के बाद ये मेरिट ज़्यादा भी जा सकती है और कम भी हो सकती है, ठीक है। आप plus five minus five इन मार्क्स में कर लीजिएगा। अगर आपके एट्टी फाइव भी बैठ रहे हैं तब भी आप मानिएगा कि आप कंपटीशन में हैं, ठीक है। तो जनरल की हमारी बैठी बैठ रही है नाइन्टी टू वन हंड्रेड टेन के बीच में ही अप्रोक्सीमेट अगर डाटा निकला निकाला गया है तो इतने ही बच्चों के मैक्सिमम मार्क्स बैठ रहे हैं, ठीक है। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी और जनरल में ज़्यादा फ़र्क नहीं रहता है। तो ओबीसी की हमारी 85 टू 105, ईडब्ल्यूएस की 80 से 100 के बीच में जाएगी, एससी की 75 से 95 के बीच में और एसटी की 70 से 90 के बीच में मेरिट जा सकती है, ठीक है। तो इतनी मेरिट रहने की उम्मीद है। आप भी अपने जो मार्क्स है कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए अच्छी रहेगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.